पृष्ठ संख्या सत्तासी। पाठ पाँच, विशेष लेखन, स्वरूप और प्रकार। इस पाठ में क्या है विशेष लेखन विशेष लेखन की भाषा और शैली, विशेष लेखन के क्षेत्र और कैसे हासिल करें विशेषज्ञता। दस लाख संगीनें मेरे भीतर वो खौफ पैदा नहीं करती जो तीन छोटे अखबार। फ्रांसीसी सेनानायक नेपोलियन। एक नज़र में। पिछले अध्यायों में हमने जनसंचार के तमाम माध्यमों के अलावा लेखन के विभिन्न प्रकारों पर बात की, समाचार और फीचर लेखन के फ़र्क को समझा, लेकिन मीडिया लेखन के कई और पहलू भी हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि ज़्यादातर अखबारों में खेल, अर्थ व्यापार, सिनेमा या मनोरंजन के अलग पृष्ठ होते हैं। इनमें छपने वाली खबरें, फीचर या आलेख कुछ अलग तरह से लिखे जाते हैं। इनकी न सिर्फ़ शैली अलग होती है, बल्कि भाषा भी अलग होती है। एक समाचार पत्र या पत्रिका तभी संपूर्ण लगती है जब उसमें विभिन्न विषयों और क्षेत्रों के बारे में घटने वाली घटनाओं, समस्याओं और मुद्दों के बारे में नियमित रूप से जानकारी दी जाए। इससे समाचार पत्रों में एक विविधता आती है और उनका कलेवर व्यापक होता है। दरअसल पाठकों की रुचियाँ बहुत व्यापक होती हैं और वे साहित्य से लेकर विज्ञान तक तथा कारोबार से लेकर खेल तक सभी विषयों पर पढ़ना चाहते हैं। इसके अलावा बहुतेरे पाठक ऐसे भी होते हैं जिनकी विज्ञान या खेल या कारोबार या सिनेमा में गहरी दिलचस्पी होती है। वे अपनी दिलचस्पी के इन विषयों के बारे में विस्तार से पढ़ना चाहते हैं। इसलिए समाचार पत्रों और दूसरे जनसंचार माध्यमों को सामान्य समाचारों से अलग हटकर विशेष क्षेत्रों या विषयों के बारे में भी निरंतर और पर्याप्त जानकारी देनी पड़ती है। पृष्ठ संख्या अट्ठासी। क्या है विशेष लेखन? समाचार पत्रों में विशेष लेखन के लिए जगह यहीं से बनती है। विशेष लेखन यानी किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन। अधिकतर समाचार पत्रों और पत्रिकाओं के अलावा टीवी और रेडियो चैनलों में विशेष लेखन के लिए अलग डेस्क होता है और उस विशेष डेस्क पर काम करने वाले पत्रकारों का समूह भी अलग होता है। जैसे समाचार पत्रों और अन्य माध्यमों में बिज़नेस यानी कारोबार और व्यापार का अलग डेस्क होता है, इसी तरह खेल की खबरों और फीचर के लिए खेल डेस्क अलग होता है।
इन डेस्कों पर काम करने वाले उपसंपादकों और संवाददाताओं से अपेक्षा की जाती है कि संबंधित विषय या क्षेत्र में उनकी विशेषज्ञता होगी। असल में खबरें भी कई तरह की होती हैं, राजनीतिक, आर्थिक, अपराध, खेल, फ़िल्म, कृषि, कानून, विज्ञान या किसी भी और विषय से जुड़ी हुई। संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन आमतौर पर उनकी दिलचस्पी और ज्ञान को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। मीडिया की भाषा में इसे बीट कहते हैं। एक संवाददाता की बीट अगर अपराध है तो इसका अर्थ ये है कि उसका कार्यक्षेत्र अपने शहर या क्षेत्र में घटने वाली आपराधिक घटनाओं की रिपोर्टिंग करना है। अखबार की ओर से वो इनकी रिपोर्टिंग के लिए जिम्मेदार और जवाबदेह भी है। इसी तरह अगर आपकी दिलचस्पी और जानकारी का क्षेत्र खेल है तो आपको खेल बीट मिल सकती है। और अगर आपकी आर्थिक या कारोबार जगत से जुड़ी खबरों में दिलचस्पी और जानकारी है तो आपके हिस्से आर्थिक रिपोर्टिंग की ज़िम्मेदारी आ सकती है। अगर आपको प्रकृति या पर्यावरण से प्यार है और इसके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी रखते हैं तो आपको पर्यावरण बीट मिल सकती है। लेकिन विशेष लेखन केवल बीट रिपोर्टिंग नहीं है। ये बीट रिपोर्टिंग से आगे एक तरह की विशेषीकृत रिपोर्टिंग है, जिसमें न सिर्फ़ उस विषय की गहरी जानकारी होनी चाहिए, बल्कि उसकी रिपोर्टिंग से संबंधित भाषा और शैली पर भी आपका पूरा अधिकार होना चाहिए। सामान्य बीट रिपोर्टिंग के लिए भी एक पत्रकार को काफ़ी तैयारी करनी पड़ती है। उदाहरण के तौर पर जो पत्रकार राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं या किसी खास राजनीतिक पार्टी को कवर करते हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि उस पार्टी का इतिहास क्या है, उसमें समय-समय पर क्या-क्या हुआ है, आज क्या चल रहा है, पार्टी के सिद्धांत या नीतियाँ क्या हैं, उसके पदाधिकारी कौन-कौन हैं और उनकी पृष्ठभूमि क्या है, बाकी पार्टियों से उस पार्टी के कैसे रिश्ते हैं और उनमें आपस में क्या फ़र्क है, उसके अधिवेशनों में क्या-क्या होता रहा है, उस पार्टी की कमियाँ और खूबियाँ क्या हैं, वगैरह वगैरह। पृष्ठ संख्या नवासी। पत्रकार को उस पार्टी के भीतर गहराई तक अपने संपर्क बनाने चाहिए और खबर हासिल करने के नए-नए स्रोत विकसित करने चाहिए। किसी भी स्रोत या सूत्र पर आँख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए और जानकारी की पुष्टि कई और स्रोतों के ज़रिए भी करनी चाहिए। यानी उस पत्रकार को ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने क्षेत्र के बारे में हर छोटी बड़ी जानकारी इकट्ठी करने में बिताना पड़ता है, तभी वो उस बारे में विशेषज्ञता हासिल कर सकता है और उसकी रिपोर्ट या खबर विश्वसनीय मानी जाती है।
ये तो हुई बीट रिपोर्टिंग, लेकिन बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग में फ़र्क है। दोनों के बीच सबसे महत्वपूर्ण फ़र्क ये है कि अपनी बीट की रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता में उस क्षेत्र के बारे में जानकारी और दिलचस्पी का होना पर्याप्त है। इसके अलावा एक बीट रिपोर्टर को आमतौर पर अपनी बीट से जुड़ी सामान्य खबरें ही लिखनी होती हैं, लेकिन विशेषीकृत रिपोर्टिंग का तात्पर्य ये है कि आप सामान्य खबरों से आगे बढ़कर उस विशेष क्षेत्र या विषय से जुड़ी घटनाओं, मुद्दों और समस्याओं का बारीकी से विश्लेषण करें और पाठकों के लिए उसका अर्थ स्पष्ट करने की कोशिश करें। जैसे, अगर शेयर बाजार में भारी गिरावट आती है तो उस बीट पर रिपोर्टिंग करने वाला संवाददाता उसकी एक तथ्यात्मक रिपोर्ट तैयार करेगा, जिसमें सभी ज़रूरी सूचनाएँ और तथ्य शामिल होंगे। लेकिन विशेषीकृत रिपोर्टिंग करने वाला संवाददाता इसका विश्लेषण करके ये स्पष्ट करने की कोशिश करेगा कि बाजार में गिरावट क्यों और किन कारणों से आई है और इसका आम निवेशकों पर क्या असर पड़ेगा। यही कारण है कि बीट कवर करने वाले रिपोर्टर को संवाददाता और विशेषीकृत रिपोर्टिंग करने वाले रिपोर्टर को विशेष संवाददाता का दर्जा दिया जाता है। लेकिन विशेष लेखन सिर्फ विशेषीकृत रिपोर्टिंग भी नहीं है। विशेष लेखन के तहत रिपोर्टिंग के अलावा उस विषय या क्षेत्र विशेष पर फीचर, टिप्पणी, साक्षात्कार, लेख, समीक्षा और स्तंभ लेखन भी आता है। इस तरह का विशेष लेखन समाचार पत्र या पत्रिका में काम करने वाले पत्रकार से लेकर फ्रीलांस पत्रकार या लेखक तक सभी कर सकते हैं। शर्त सिर्फ ये है कि विशेष लेखन के इच्छुक पत्रकार या स्वतंत्र लेखक को उस विषय में माहिर होना चाहिए। मतलब ये कि किसी भी क्षेत्र पर विशेष लेखन करने के लिए ज़रूरी है कि उस क्षेत्र के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पता हो, उसकी ताज़ा से ताज़ा सूचना आपके पास हो, आप उसके बारे में लगातार पढ़ते हों, जानकारियाँ और तथ्य इकट्ठे करते हों और उस क्षेत्र से जुड़े लोगों से लगातार मिलते रहते हों। इसी तरह अखबारों और पत्र पत्रिकाओं में किसी खास विषय पर लेख या स्तंभ लिखने वाले कई बार पेशेवर पत्रकार न होकर उस विषय के जानकार या विशेषज्ञ होते हैं, जैसे रक्षा, विज्ञान, विदेश नीति, कृषि या ऐसे ही किसी क्षेत्र में कई वर्षों से काम कर रहा कोई प्रोफेशनल इसके बारे में बेहतर तरीके से लिख सकता है, क्योंकि उसके पास इस क्षेत्र का वर्षों का अनुभव होता है। वो इसकी बारीकियाँ समझता है और उसके पास विश्लेषण करने की क्षमता होती है।
पृष्ठ संख्या नब्बे। हो सकता है उसके लिखने की शैली सामान्य पत्रकारों की तरह न हो, लेकिन जानकारी और अंतर्दृष्टि के मामले में उसका लेखन पाठकों के लिए फायदेमंद होता है। उदाहरण के तौर पर हम खेलों में हर्ष भोगले, जसदेव सिंह या नरोत्तम पुरी का नाम ले सकते हैं। वे पिछले 40 सालों से हॉकी से लेकर क्रिकेट तक और ओलंपिक से लेकर एशियाई खेलों तक की कमेंट्री करते रहे हैं। जाहिर है कि खेलों के बारे में उनकी जितनी जानकारी है, उतनी आमतौर पर किसी के पास नहीं होती है। उन्हें खेल विशेषज्ञ माना जाता है। वे खेलों की तकनीकी बारीकियाँ समझते हैं। क्रिकेट का कोई भी रिकॉर्ड उनकी जबान पर होता है। ऐसे में खेलों पर लिखे उनके लेखों को आम पाठक बहुत रुचि के साथ पढ़ते हैं। इसी तरह रक्षा, विदेश नीति, राष्ट्रीय सुरक्षा, विज्ञान, स्वास्थ्य, शिक्षा और पर्यावरण जैसे विषयों पर लिखने वाले विशेषज्ञों और प्रोफेशनल्स के स्तंभ या लेख, टिप्पणियाँ समाचार पत्रों में प्रमुखता से प्रकाशित होती हैं। विशेष लेखन की भाषा और शैली। सामान्य लेखन का ये सर्वमान्य नियम विशेष लेखन पर भी लागू होता है कि वो सरल और समझ में आने वाला हो। दरअसल विशेष लेखन का संबंध जिन विषयों और क्षेत्रों से है, उनमें से अधिकांश तकनीकी रूप से जटिल क्षेत्र हैं और उनसे जुड़ी घटनाओं और मुद्दों को समझना आम पाठकों के लिए कठिन होता है। इसलिए इन क्षेत्रों में विशेष लेखन की ज़रूरत पड़ती है, जिससे पाठकों को समझने में मुश्किल न हो। विशेष लेखन की भाषा और शैली कई मामलों में सामान्य लेखन से अलग हैं। उनके बीच सबसे बुनियादी फ़र्क ये है कि हर क्षेत्र विशेष की अपनी विशेष तकनीकी शब्दावली होती है, जो उस विषय पर लिखते हुए आपके लेखन में आती है। जैसे कारोबार पर विशेष लेखन करते हुए आपको उसमें इस्तेमाल होने वाली शब्दावली से परिचित होना चाहिए। दूसरे, अगर आप उस शब्दावली से परिचित हैं तो आपके सामने चुनौती ये होती है कि आप अपने पाठकों को भी उस शब्दावली से इस तरह परिचित कराएँ कि उसे आपकी रिपोर्ट को समझने में कोई दिक्कत ना हो। मिसाल के तौर पर कारोबार और व्यापार से जुड़ी खबरों में आप अक्सर तिजड़िए, मंदड़िए, बिकवाली, ब्याज दर, मुद्रास्फीति, व्यापार घाटा, राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा, वार्षिक योजना, विदेशी संस्थागत निवेशक, एफडीआई, आवक, निवेश, आयात, निर्यात जैसे शब्द पढ़ते होंगे।
इसी तरह सोने में भारी उछाल, चांदी लुढ़की या आवक बढ़ने से लाल मिर्च की कड़वाहट घटी या शेयर बाजार ने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़े, सेंसेक्स आसमान पर आदि शीर्षक भी आपकी निगाहों से गुजरे होंगे। पर्यावरण और मौसम से जुड़ी खबरों के लिए उससे जुड़े खास शब्द मसलन पश्चिमी हवाएँ, आर्द्रता, टॉक्सिक कचरा, ग्लोबल वार्मिंग, तूफान का केंद्र या रुख आदि शब्दों की ओर भी आपका ध्यान गया होगा। खेलों में भी भारत ने पाकिस्तान को चार विकेट से पीटा, चैंपियंस कप में मलेशिया ने जर्मनी के आगे घुटने टेके आदि शीर्षक सहज ही ध्यान खींचते हैं। पृष्ठ संख्या इक्यानवे। विशेष लेखन की कोई निश्चित शैली नहीं होती, लेकिन अगर आप अपने बीट से जुड़ा कोई समाचार लिख रहे हैं तो उसकी शैली उल्टा पिरामिड शैली ही होगी। लेकिन अगर आप समाचार फीचर लिख रहे हैं तो उसकी शैली कथात्मक हो सकती है। इसी तरह अगर आप लेख या टिप्पणी लिख रहे हों तो इसकी शुरुआत भी फीचर की तरह हो सकती है। जैसे आप किसी केस स्टडी से उसकी शुरुआत कर सकते हैं, उसे किसी खबर से जोड़कर यानी न्यूज़ पेग के जरिए भी शुरू किया जा सकता है। इसमें पुराने संदर्भों को आज के संदर्भ में जोड़कर पेश करने की भी संभावना होती है। चाहे आप शैली कोई भी अपनाएँ, लेकिन मूल बात यह है कि किसी खास विषय पर लिखा गया आपका आलेख सामान्य लेख से अलग होना चाहिए। एक बात और याद रखनी चाहिए कि विशेष लेखन को सभी पाठक नहीं पढ़ते और एक हद तक उनका पाठक वर्ग अलग भी होता है। जैसे समाचार पत्र में कारोबार और व्यापार का पन्ना कम पाठक पढ़ते हैं, लेकिन जो पाठक पढ़ते हैं उनकी अपेक्षा सामान्य पाठकों की तुलना में अधिक होती है। चूँकि वे उस विषय या क्षेत्र से जुड़े होते हैं, इसलिए उनकी अपेक्षा ये होती है कि उन्हें उन विषयों या क्षेत्रों के बारे में ज़्यादा विस्तार और गहराई से बताया जाए। विशेष लेखन के क्षेत्र: अर्थ व्यापार, खेल, विज्ञान प्रौद्योगिकी, कृषि, विदेश, रक्षा, पर्यावरण, शिक्षा, स्वास्थ्य, फिल्म मनोरंजन, अपराध, सामाजिक मुद्दे, कानून आदि। विशेष लेखन के कई क्षेत्र हैं। आमतौर पर रोजमर्रा की रिपोर्टिंग और बीट को छोड़कर वैसे सभी क्षेत्र विशेष लेखन के दायरे में आते हैं जिनमें अलग से विशेषज्ञता की ज़रूरत होती है। लेकिन समाचार पत्रों और दूसरे माध्यमों में खेल, कारोबार, सिनेमा, मनोरंजन, फैशन, स्वास्थ्य, विज्ञान, पर्यावरण, शिक्षा, जीवन शैली और रहन-सहन जैसे विषयों को आजकल विशेष लेखन के लिहाज से ज़्यादा महत्व मिल रहा है। इसके अलावा रक्षा, विदेश नीति, राष्ट्रीय सुरक्षा और विधि जैसे क्षेत्रों में विशेषीकृत रिपोर्टिंग को प्राथमिकता दी जा रही है।
पृष्ठ बानवे। विशेष लेखन के लिए हम जब विशेषज्ञता की बात करते हैं तो उसका तात्पर्य ये नहीं है कि आप उसके उस अर्थ में विशेषज्ञ हैं, जिस अर्थ में एक प्रोफेशनल अर्थशास्त्री आर्थिक मामलों का विशेषज्ञ होता है, या कोई भी वरिष्ठ सैनिक अधिकारी या सैन्य विज्ञान में डॉक्टरेट रक्षा मामलों का विशेषज्ञ होता है। हालाँकि हाल के वर्षों में मीडिया में ऐसे विशेषज्ञ पत्रकारों की तादाद बढ़ी है जो अर्थशास्त्र या पर्यावरण विज्ञान या एमबीबीएस जैसी प्रोफेशनल और उच्च डिग्री लेकर पत्रकारिता में आए हैं। लेकिन पत्रकारिता में विशेषज्ञता का अर्थ थोड़ा अलग होता है। यहाँ विशेषज्ञता से हमारा तात्पर्य एक तरह की पत्रकारीय विशेषज्ञता से है। पत्रकारीय विशेषज्ञता का अर्थ ये है कि व्यावसायिक रूप से प्रशिक्षित न होने के बावजूद उस विषय में जानकारी और अनुभव के आधार पर अपनी समझ को इस हद तक विकसित करना कि उस विषय या क्षेत्र में घटने वाली घटनाओं और मुद्दों को आप सहजता से व्याख्या कर सकें और पाठकों के लिए उनके मायने स्पष्ट कर सकें। कैसे हासिल करें विशेषज्ञता? आजकल पत्रकारिता में jack of all trades but master of none, सभी विषयों के जानकार लेकिन किसी खास विषय में विशेषज्ञता नहीं के बजाय मास्टर ऑफ वन यानी किसी एक विषय में विशेषज्ञता ज़रूरी है की मांग की जा रही है। सवाल ये उठता है कि आप किसी भी विषय में विशेषज्ञता कैसे हासिल कर सकते हैं। इस सिलसिले में सबसे ज़रूरी बात यह है कि आप जिस भी विषय में विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं उसमें आपकी वास्तविक रुचि होनी चाहिए। इसके साथ ही अगर आप उस विषय में विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि आप उच्चतर माध्यमिक प्लस टू और स्नातक स्तर पर उसी या उससे जुड़े विषय में पढ़ाई करें। इसके अलावा अपनी रुचि के विषय में पत्रकारीय विशेषज्ञता हासिल करने के लिए आपको उन विषयों से संबंधित पुस्तकें खूब पढ़नी चाहिए। विशेष लेखन के क्षेत्र में सक्रिय लोगों के लिए खुद को अपडेट रखना बेहद ज़रूरी होता है। इसके लिए उस विषय से जुड़ी खबरों और रिपोर्टों की कटिंग करके फाइल बनानी चाहिए। साथ ही उस विषय के प्रोफेशनल विशेषज्ञों के लेख और विश्लेषणों की कटिंग भी सहेज कर रखनी चाहिए। एक तरह से आपको उस विषय में जितनी संभव हो संदर्भ सामग्री जुटाकर रखनी चाहिए। इसके अलावा उस विषय का शब्दकोश और इंसाइक्लोपीडिया भी आपके पास होनी चाहिए।
यही नहीं, जिस विषय में आप विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं, उससे जुड़े सरकारी और गैर सरकारी संगठनों और संस्थाओं की सूची, उनकी वेबसाइट का पता, टेलीफोन नंबर और उसमें काम करने वाले विशेषज्ञों के नाम और फ़ोन नंबर अपनी डायरी में ज़रूर रखिए। दरअसल, एक पत्रकार की विशेषज्ञता कुछ हद तक उसके अपने सूत्रों और स्रोतों पर निर्भर करती है। जैसे, अगर आप आर्थिक विषयों पर विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं और आपके पास परिचित अर्थशास्त्रियों और बाजार विशेषज्ञों के नाम और फ़ोन नंबर हैं, तो आप उनसे बातचीत करके किसी घटना, फैसले या नीति के विभिन्न पहलुओं को समझ सकते हैं या उसका निहितार्थ जानने की कोशिश कर सकते हैं। इस तरह आप अपनी रुचि के क्षेत्र या विषय में विशेषज्ञता विकसित कर सकते हैं। लेकिन एक बात अवश्य याद रखनी चाहिए कि विशेषज्ञता एक दिन में नहीं आती। विशेषज्ञता एक तरह से अनुभव का पर्याय है। उस विषय में निरंतर दिलचस्पी और सक्रियता ही आपको विशेषज्ञ बना सकती है। जैसा कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं, विशेष लेखन का दायरा बहुत बड़ा है और इसके कई पहलू हैं। हम यहाँ हर एक क्षेत्र के बारे में अलग-अलग चर्चा करने के बजाय कुछ चुनिंदा क्षेत्रों में विशेष लेखन की बारीकियों और उसकी शैली पर चर्चा करेंगे। पृष्ठ संख्या तिरानवे। कारोबार और व्यापार। अगर आप रोज समाचार पत्र पढ़ते हो तो आपने ध्यान दिया होगा कि समाचार पत्र में कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ी खबरों के लिए अलग से एक पृष्ठ होता है। कुछ अखबारों में आर्थिक खबरों के दो पृष्ठ प्रकाशित होते हैं। ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि समाचार पत्र में अगर आर्थिक और खेल का पृष्ठ न हो तो वो संपूर्ण समाचार पत्र नहीं माना जाएगा। इसकी वजह यह है कि अर्थ यानी धन हर आदमी के जीवन का मूल आधार है। हमारे रोजमर्रा के जीवन में इसका खास महत्व है। हम बाजार से कुछ खरीदते हैं, बैंक में पैसे जमा करते हैं, बचत करते हैं, किसी कारोबार के बारे में योजना बनाते हैं या कुछ भी ऐसा सोचते या करते हैं जिसमें आर्थिक फायदे, नफा नुकसान आदि की बात होती है, तो इन सब का कारोबार और अर्थ जगत से संबंध जुड़ता है। यही कारण है कि कारोबार, व्यापार और अर्थ जगत से जुड़ी खबरों में काफी पाठकों की रुचि होती है। गतिविधि। दो अखबारों में कारोबार और अर्थ जगत के पृष्ठ को ध्यान से पढ़िए। उनमें प्रकाशित खबरों की एक सूची बनाइए।
उन खबरों की भाषा में इस्तेमाल शब्दों की भी एक सूची बनाइए। आर्थिक विषयों पर प्रकाशित टिप्पणियाँ और विश्लेषणों को ध्यान से पढ़िए। इन सब के आधार पर 200 शब्दों की एक रिपोर्ट तैयार कीजिए और बताइए कि आर्थिक विषयों पर लेखन अन्य प्रकार के पत्रकारीय लेखन से किस प्रकार अलग है। किसी एक समाचार पत्र में प्रकाशित होने वाली मंडी के भाव पर आधारित एक सप्ताह की खबरें और उनका विश्लेषण इकट्ठा कीजिए। उसे ध्यान से पढ़िए और बताइए कि क्या वो एक सामान्य पाठक की समझ में आ सकती है। पृष्ठ संख्या चौरानवे। आप अक्सर सुनते होंगे कि शेयर बाजार का सेंसेक्स इतना चढ़ा या नीचे गिर गया। इसी तरह सोने चांदी के भाव, विदेशी मुद्रा जैसे डॉलर, पौंड आदि की कीमत, ज़रूरी उपभोक्ता चीज़ों की कीमत या खेती-बाड़ी से जुड़ी चीज़ों की कीमत घटती बढ़ती रहती है। इसके पीछे कौन-कौन से कारण हैं? आम लोगों को इससे क्या फ़ायदा या नुकसान होगा या इसका उनके जीवन पर क्या असर पड़ेगा और उन्हें बचाव के लिए क्या करना चाहिए आदि जानकारियों में आम पाठकों की भी दिलचस्पी होती है। कारोबार, व्यापार और अर्थ जगत का क्षेत्र काफ़ी व्यापक है। इसमें कृषि से लेकर उद्योग तक और व्यापार से लेकर शेयर बाजार तक अर्थव्यवस्था से जुड़े सभी क्षेत्र शामिल हैं। इन सभी क्षेत्रों में एक साथ विशेषज्ञता हासिल करना कठिन है। यही कारण है कि कारोबार और अर्थ जगत में भी आपको कोई खास क्षेत्र चुनना पड़ता है। जैसे कोई शेयर बाजार का विशेषज्ञ है तो कोई निवेश के मामलों का, कोई बैंकिंग का विशेषज्ञ है तो कोई प्रॉपर्टी के क्षेत्र में ज़्यादा जानता है, कोई बजट का जानकार है तो कोई मंडी का। पिछले कुछ वर्षों में आर्थिक पत्रकारिता का महत्व काफ़ी बढ़ा है। ऐसा इसलिए क्योंकि देश की राजनीति और अर्थव्यवस्था के बीच रिश्ता गहरा हुआ है। खासकर आर्थिक उदारीकरण और देश में खुली अर्थव्यवस्था लागू होने के बाद से अर्थव्यवस्था में व्यापक बदलाव आया है। राजनीति भी इससे अछूती नहीं है। वैसे भी अर्थनीति और राजनीति के बीच गहरा रिश्ता होता है। इसलिए एक आर्थिक पत्रकार को देश की राजनीति और उसमें हो रहे बदलाव की भी जानकारी होनी चाहिए। आर्थिक मामलों की पत्रकारिता सामान्य पत्रकारिता की तुलना में काफ़ी जटिल होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आम लोगों को इसकी शब्दावलियों के बारे में या उनके मतलब के बारे में ठीक से पता नहीं होता। उसे आम लोगों की समझ में आने लायक कैसे बनाया जाए, ये आर्थिक मामलों के पत्रकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती होती है। लेकिन इसके साथ ही आर्थिक खबरों का एक ऐसा पाठक वर्ग भी है जो उस क्षेत्र से जुड़ा होने के कारण उसके बारे में काफ़ी जानता है। एक आर्थिक पत्रकार को इन दोनों तरह के पाठकों की ज़रूरत को पूरा करना पड़ता है।
इसलिए आर्थिक मामलों पर विशेष लेखन करते हुए इस बात का हमेशा ध्यान रखा जाना चाहिए कि वो किस वर्ग के पाठक के लिए लिखा जा रहा है। कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ी रोज़मर्रा की खबरें उल्टा पिरामिड शैली में लिखी जाती हैं। शेयर बाजार के एक समाचार के उदाहरण पर गौर कीजिए। स्टॉकिस्टों की चौतरफा बिकवाली से उड़द टूटी। नई दिल्ली स्थानीय मंडी में स्टॉकिस्टों की चौतरफा बिकवाली से उड़द दो दिनों में 150 रुपये टूट जाने से गिरकर 3280, 3290 रुपये रह गई है। मुंबई में भी सौ रुपये लुढ़क कर इकतीस सौ रुपये बोली गई। मोठ भी सौ रुपये गिरकर छब्बीस सौ पचास, सत्ताईस सौ रुपये के निम्न स्तर पर आ गई। मसूर भी ललितपुर एवं सिहोरा लाइन से प्रचुर मात्रा में आने एवं ग्राहक के कमजोर होने से पच्चीस पचास रुपये टूटकर मोटी उन्नीस सौ रुपये एवं टोटी चौबीस सौ पचास रुपये रह गई। अरहर में भी पच्चीस रुपये की मंदी आ गई, जिससे यहाँ भी मिलों की मांग ठंडी पड़ने एवं स्टॉकिस्टों की बिकवाली से पैंतालीस पचास रुपये गिरकर तेईस सौ पच्चीस, तेईस सौ पचहत्तर रुपये भाव रह गए हैं। इसकी दाल में भी पचास रुपये की मंदी आ गई। पृष्ठ संख्या पचानवे। इन रोजमर्रा की खबरों के अलावा सोने की बढ़ती कीमतों का विश्लेषण करता एक फीचर प्रस्तुत है, जो विशेष लेखन का अच्छा उदाहरण है। नित नया शिखर, नया निखार। सन 2005 और 2006 में शेयर बाजार की स्थिति गति से मझोले निवेशक भले ही इस दुविधा में रहे हों कि कौन सा शेयर या म्यूचुअल फंड खरीदें, लेकिन अब इन्हें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुनाफा तो उनके बैंक लॉकरों या बेडरूम की अलमारियों में बंद चमकदार पीली धातु ही दे रही है। आखिर सोने की कीमत 2005 में 18 फीसदी बढ़ी तो इस साल जनवरी से मई तक में ही उसमें 31 फीसदी का और इजाफा हो गया। कुल मिलाकर पिछले साढ़े पाँच साल में इसकी कीमत में 150 फीसदी इजाफा हुआ है। खास बात यह है कि इस धातु की चमक फीकी पड़ती ही नजर नहीं आ रही। आभूषणों के मालिकों को ये एहसास हो या न हो, आभूषण खरीदारों को ये इल्म निश्चित रूप से है। पिछले दिनों शादियों का सीजन जब जोरों पर था तो देश भर के आभूषण निर्माता अपने कलेक्शन को नए सिरे से डिजाइन करने में लगे थे। वे हल्के वजन के गहने बना रहे थे ताकि खरीदार की जेब पर अधिक भार न पड़े। इससे इस नतीजे पर न पहुँच जाइए कि बढ़ती कीमतों से खरीदारों की कतारें छोटी हो गईं। पिछले साल भारत को सोने की बढ़ती मांग पूरी करने के लिए 750 टन सोना आयात करना पड़ा। ये मांग 2004 के मुकाबले 100 टन अधिक बढ़ गई थी।
विश्व स्वर्ण परिषद को इसमें इस साल कोई नाटकीय बदलाव आने की उम्मीद नहीं है। इसकी वजह भी है, शुरू से ही सोने में निवेश करते आए भारतीयों की इसके महत्व में पूरी आस्था है, लिहाजा वे इसमें निवेश करते रहेंगे। उन्हें पूरी उम्मीद है कि साल के अंत तक सोने की कीमतें बारह हजार प्रति दस ग्राम को छूने लगेंगी। अन्य संपत्तियों के विपरीत सोने को निवेशक और उपभोक्ता दोनों ही खरीदते हैं। पहली श्रेणी के लोग इसे मुनाफा कमाने के लिए खरीदते हैं तो दूसरे अपने शौक पूरे करने के लिए। आज भारत और विदेश में दोनों ही तरह के खरीदार सक्रिय हैं। हालाँकि सोने की कीमतें शेयर बाजार, सरकारी बॉन्ड या अचल संपत्ति की कीमतों से अधिक प्रभावित नहीं होती। इस बार इस कीमती धातु की कीमत इनसे टक्कर ले रही है। भारत और चीन में औद्योगिक मांग बढ़ने से तांबा, जिंक और इस्पात की कीमतें भी पिछले दो साल से बढ़ती जा रही हैं। इस तरह पिछले 12 महीनों में सोने की कीमतों में 45 फीसदी उछाल आया है। इसके बावजूद ये वृद्धि तीसरे नंबर पर है, क्योंकि तांबे ने 116 फीसदी और चांदी ने 78 फीसदी बढ़ोतरी दर्ज की है। ईंधन की कीमतें भी मानो आग में घी का काम कर रही हैं। पिछले हफ्ते तेल की कीमत 75 डॉलर प्रति बैरल हो गई और ये 100 डॉलर प्रति बैरल का भयावह आंकड़ा भी छू सकती है। खासकर भारत और चीन में तेल की कीमतों में गिरावट नहीं आई, जैसा कि आनंद राठी सिक्योरिटीज के सह उपाध्यक्ष किशोर नारने कहते हैं, तेल की ऊँची कीमतों से आमतौर पर अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति आती है, इससे मुद्राओं की कीमत घटने लगती है। पृष्ठ संख्या छियानवे। बेशक ऐसा होता है, पिछले साल डॉलर की कीमत में तीन फीसदी अवमूल्यन हुआ है। हालाँकि अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने ब्याज दर बढ़ाकर मुद्रास्फीति के प्रभाव पर नियंत्रण कर लिया है, लेकिन चूँकि पिछले कई दशकों से तेल के नए स्रोत की खोज नहीं हो पाई है और तेल की मात्रा बढ़ाना लंबी और व्ययसाध्य प्रक्रिया है, तेल की कीमतों में जल्दी गिरावट के आसार नहीं हैं और केंद्रीय बैंक मुद्रा की आपूर्ति से छेड़छाड़ करके इससे होने वाली मुद्रास्फीति का मुकाबला नहीं कर सकते। यानी डॉलर और यूरो जैसी मुद्रा के मूल्य में अभी और गिरावट अवश्यंभावी है। इससे दुनिया भर के समझदार निवेशक डॉलर प्रभावित निवेश मसलन सरकारी बॉन्ड और प्रतिभूति से पैसा निकालकर कहीं और, जी हाँ आपका अनुमान सही है, सोने में निवेश करेंगे। उनका तर्क है कि मुद्रास्फीति से बचने के लिए इससे बढ़िया ढाल और क्या होगी। जब सोने की कीमतें कुलाचे भर रही हैं तो नए निवेशक भी इस ओर मुड़ रहे हैं। पिछले साल विश्व स्वर्ण परिषद ने एक निवेश योजना शुरू की थी जिसे गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड नाम दिया गया। ये एक तरह का म्यूचुअल फंड है, जहाँ प्रत्येक इकाई का मूल्य एक आउंस सोने का दसवां हिस्सा है। विश्व स्वर्ण परिषद की भारत शाखा के प्रबंध निदेशक संजीव अग्रवाल कहते हैं, जब से ये फंड लंदन और न्यूयॉर्क में उतारा गया है, गोल्ड म्यूचुअल फंड्स ने 500 टन सोना उगाह लिया है। इसके अलावा सोने में निवेश करने वाले निवेशक गहनों, सोने की छड़ों और गिन्नियों में ही निवेश नहीं कर रहे, वे एमसीएक्स और एनसीडीएक्स जैसे कमोडिटी एक्सचेंज के ज़रिए सोने के डीमैट स्वरूप में भी निवेश कर रहे हैं। निवेशक गोल्ड फ्यूचर्स भविष्य में सोने की कीमत बढ़ने की शर्त में भी निवेश कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें सिर्फ़ चार फ़ीसदी मार्जिन का ही भुगतान करना होता है। इससे न सिर्फ़ भारी मात्रा में खरीद हो रही है, इसी वजह से कीमतें भी बढ़ रही हैं, बल्कि ये सुरक्षित भी है। इससे लूटपाट और बैंक डकैती में सोना गंवाने से भी बचा जा सकता है। एक तरह से ये कर की दृष्टि से भी एक बेहतर विकल्प है, जैसा कि बताते हैं। इस पर अल्प अवधि पूंजी लाभ कर ही लगता है, जबकि आभूषण या डीमैट गोल्ड पर अतिरिक्त संपत्ति कर लगता है। ज़ाहिर है, मांग कम ही नहीं हो पा रही है। बाज़ार का नियम है, मांग की तुलना में आपूर्ति कम हो तो निष्कर्ष की सहज ही कल्पना की जा सकती है, यानी भारी मूल्य वृद्धि। विश्व में सर्वाधिक सोना उत्पादन करने वाला देश दक्षिण अफ्रीका भी अब कम उत्पादन कर रहा है। सन 2005 में इसका सोना उत्पादन गिरकर 300 टन हो गया, जबकि उससे पिछले साल ये आंकड़ा 346 टन का था। कोटक कमोडिटी सर्विसेज़ में कमोडिटी विश्लेषक राघवन सुंदरराजन इसकी व्याख्या करते हैं। इस साल कीमतें बढ़ने की वजह एंग्लो गोल्ड अशांति की 2006 की ये घोषणा थी कि सन 2006 में सोने का उत्पादन घट जाएगा और 2007 में ही स्थिर हो पाएगा। इसलिए थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के अलावा सोने की कीमतों में जल्द ही गिरावट आने वाली नहीं है। गीतांजलि ग्रुप के प्रबंध निदेशक मेहुल चौकसी भी मानते हैं। अर्थशास्त्री अब ये तथ्य मानने को बाध्य होने लगे हैं कि हर तरह की संपत्ति की कीमत साथ साथ बढ़ने लगी है। अगर सीधे शब्दों में कहें तो वैसे तो शेयर बाज़ार और सोने की कीमतों में कोई सीधा संबंध नहीं माना जाता है, लेकिन आज ये एक सच्चाई है कि दोनों साथ साथ नई ऊंचाइयाँ छू रहे हैं। ये सोने के निवेशकों के लिए चिंता का विषय कतई नहीं होना चाहिए। कई खरीदार तो शर्त लगा रहे हैं कि दोनों का बढ़ना जारी रहेगा, यानी सोना चमक के साथ मुनाफे की सुगंध भी बिखेरता रहेगा। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। खेल।
खेल का क्षेत्र ऐसा है जिसमें अधिकांश लोगों की रुचि होती है। खेल हर आदमी के जीवन में नई ऊर्जा का संचार करता है। बचपन से ही हमारी विभिन्न खेलों में रुचि होती है और हम में से अधिकांश के भीतर एक खिलाड़ी ज़रूर होता है। जीवन की भागदौड़ और दूसरी जिम्मेदारियों की वजह से ये खिलाड़ी बेशक कहीं दब जाता हो, लेकिन खेलों में दिलचस्पी बनी रहती है। इसलिए आप देखेंगे कि क्रिकेट हो या हॉकी, टेनिस हो या फुटबॉल, ओलंपिक हो या एशियाई खेल, ये सब एक उत्सव बन जाते हैं। कई खेल तो देश की संस्कृति में रच बस जाते हैं और इसलिए उन खेलों के बारे में पढ़ने वालों और उसे देखने वालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है। इसलिए हैरत की बात नहीं है कि अखबारों और दूसरे माध्यमों में खेलों को बहुत अधिक महत्व मिलता है। सभी समाचार पत्रों में खेल के एक या दो पृष्ठ होते हैं और कोई भी टीवी और रेडियो बुलेटिन खेलों की खबर के बिना पूरा नहीं होता है। यही नहीं, समाचार माध्यमों में खेलों का महत्व लगातार बढ़ता जा रहा है। समाचार पत्र और पत्रिकाओं में खेलों पर विशेष लेखन, खेल विशेषांक और खेल परिशिष्ट प्रकाशित हो रहे हैं। इसी तरह टीवी और रेडियो पर खेलों के विशेष कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। पत्र पत्रिकाओं में खेलों के बारे में लिखने वालों के लिए ज़रूरी है कि वे खेल की तकनीक, उसके नियमों, उसकी बारीकियों और उससे जुड़ी तमाम बातों से भलीभांति परिचित हों। लेकिन आर्थिक मामलों की तरह ही किसी एक खेल लेखक के लिए हर खेल के बारे में उतने ही अधिकार के साथ लिखना या जानना मुश्किल होता है। इसलिए कोई क्रिकेट का जानकार होता है तो कोई हॉकी की बारीकियाँ बेहतर समझता है। किसी का एथलेटिक्स पर अधिकार होता है तो कोई फुटबॉल का जानकार होता है। गतिविधि। क्रिकेट में स्पिन, एलबीडब्ल्यू और गुगली के बारे में सौ शब्दों में एक आलेख लिखें। आपको किस समाचार पत्र या पत्रिका में खेलों पर प्रकाशित होने वाली खबरें, रिपोर्ट और विश्लेषण सबसे अधिक रुचिकर और आकर्षक लगते हैं? उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। पृष्ठ संख्या अट्ठानवे। लेकिन आप जिस भी खेल में विशेषज्ञता हासिल करें, उसके बारे में आपकी जानकारी और समझदारी का स्तर ऊँचा होना चाहिए। आपको उस खेल में बनने वाले रिकॉर्ड्स या कीर्तिमानों के बारे में पता होना चाहिए। तथ्यों और पुराने रिकॉर्ड्स को तो अब इंटरनेट पर भी ढूंढा जा सकता है, लेकिन खेल के नियमों या उसकी बारीकियाँ या किसी खिलाड़ी की तकनीक के बारे में जानने समझने वाले ही इस बारे में अच्छा लिख या बोल सकते हैं।
लेकिन एक खेल पत्रकार को अपनी इन जानकारियों को दिलचस्प तरीके से पेश करना चाहिए। वो जब किसी मैच का, किसी खिलाड़ी विशेष के प्रदर्शन का, खेल की तकनीक का और इससे जुड़े तमाम पहलुओं का विश्लेषण करता है तो ये विश्लेषण खेल की तरह ही रोमांचक होना चाहिए। खेलों की रिपोर्टिंग और विशेष लेखन की भाषा और शैली में एक ऊर्जा, जोश, रोमांच और उत्साह दिखना चाहिए। इसके अलावा एक और बात ध्यान में रखने वाली है कि खेल की खबर या रिपोर्ट उल्टा पिरामिड शैली में शुरू होती है, लेकिन दूसरे पैराग्राफ से वो कथात्मक यानी घटनानुक्रम शैली में चली जाती है। क्रिकेट की एक सामान्य खबर का उदाहरण देखिए। कोलंबो, 15 अगस्त, एपी। बाएँ हाथ के सीमर चामिंडा वास ने आज घातक गेंदबाजी करते हुए छह विकेट लिए और श्रीलंका ने उनके इस प्रदर्शन की बदौलत दक्षिण अफ्रीका को दूसरे टेस्ट में 313 रनों से रौंद डाला। इस जीत के साथ ही श्रीलंका ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सीरीज एक शून्य से जीत ली। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ श्रीलंका की ये पहली सीरीज जीत है। जीत के लिए चार सौ तिरानवे रनों का विशाल लक्ष्य लेकर खेल रही दक्षिण अफ्रीकी टीम मैच के अंतिम दिन दूसरी पारी में सिर्फ एक सौ उनासी रनों पर ढेर हो गई। इस मुखड़े के बाद खबर का विस्तार एक कथात्मक रूप ले लेता है, जिसमें उल्टा पिरामिड शैली के बजाय कथात्मक शैली का उपयोग किया गया है। एसएससी ग्राउंड पर दक्षिण अफ्रीका ने आज दो विकेट पर 21 रनों से आगे खेलना शुरू किया, लेकिन श्रीलंका के तेज गेंदबाजों ने उसके शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों को ध्वस्त कर दिया। लंच के समय तक दक्षिण अफ्रीका पाँच विकेट पर 125 रन ही बना पाया था। वास ने पहले कल नॉट आउट रहे जैक्स कैलिस को आउट कर मेहमान टीम को करारा झटका दिया। कैलिस ने तेजी से उठती हुई गेंद पर दूसरी स्लिप में खड़े तिलकरत्ने दिलशान को कैच दे दिया। कप्तान ग्रीन स्मिथ सत्रह भी दो ओवर बाद तेज गेंदबाज ललित मलिंगा का शिकार बने। उन्होंने तिलान समरवीरा को शॉर्ट स्क्वायर लेग पर कैच दे दिया और श्रीलंका का स्कोर चार विकेट पर 26 रन हो गया। दक्षिण अफ्रीका का पांचवां विकेट भी इस स्कोर पर गिर गया जब जैक्स रिडोल्फ वास की गेंद को पुल करने की कोशिश में गेंद को ठीक से टाइम नहीं कर पाए और डीप में खड़े मलिंगा को कैच दे बैठे। उन्होंने एक रन बनाया। बोइटा डेपनार और मार्क बाउचर ने छठे विकेट के लिए दो सौ बावन गेंदों में 101 रनों की साझेदारी कर पारी को कुछ हद तक संभाला, लेकिन वास ने लंच के बाद सातवें ओवर में इस साझेदारी को भी तोड़ दिया। उन्होंने बाउचर को बल्ले का किनारा देने के लिए विवश किया और विकेटकीपर रोमेश कालुवितरणा ने कैच पकड़ने में कोई गलती नहीं की। बाउचर ने इक्यावन रन बनाए। बाउचर 135 मिनट क्रीज पर रहे, जिसमें उन्होंने 132 गेंदें खेली और आठ चौके जमाए। शाउन पोलक सस्ते में आउट हुए। उन्होंने ऑफ स्पिनर दिलशान की गेंद पर मरवन अट्टापट्टू को शॉर्ट मिड विकेट पर कैच दे दिया। डिपनार आठ चौकों की मदद से उनसठ रन बनाकर नॉट आउट रहे।
दक्षिण अफ्रीकी टीम श्रीलंका के खिलाफ इससे पहले खेली गई पाँच टेस्ट सीरीजों में चार में जीती थी, जबकि एक ड्रॉ रही थी। गाले में दोनों के बीच मौजूदा सीरीज का पहला टेस्ट ड्रॉ रहा था। पृष्ठ संख्या निन्यानवे। क्रिकेट के इस सामान्य समाचार के बाद क्रिकेट पर ही एक विशेष रिपोर्ट प्रस्तुत है। घर में प्रयोग भारी पड़ा। पुरानी कहावत है, लोग जल्दी बूढ़े क्यों होते हैं? क्योंकि वे काम करते हैं। लेकिन मुंबई में भारत के साथ जो कुछ हुआ, उसके पीछे कुछ दूसरी वजहें रहीं। नए प्रयोग और सितारों से लकतक टीम अपने ही मैदान में ढेर हो गई। पाँच बल्लेबाजों के साथ खेलने का फैसला कुछ तो दबाव में और कुछ ये सोचकर किया गया था कि इस अनुभव का फायदा विदेशी दौरों के समय काम आ सकता है। तो पाँच गेंदबाजों के साथ मैदान में उतरने के फैसले के पीछे कहीं न कहीं ये बात थी कि घरेलू धीमी पिचों पर 20 विकेट लेना हमेशा मुश्किल रहा है। ये फैसला ये सोच कर लिया गया था कि वानखेड़े की नम पिच का शुरुआती फायदा उठाया जाए, लेकिन किसे पता था कि ये फैसला गलत साबित होगा और इंग्लैंड के खिलाफ इसी विकेट पर उतरे ये पाँच बल्लेबाज सस्ते में लौट आएँगे। वास्तव में हमें टेस्ट सीरीज जीतने की कोशिश करनी चाहिए थी। इसका मतलब है किसी एक गेंदबाज को बाहर कर वीवीएस लक्ष्मण को टीम में जगह दी जाती और टॉस जीतने पर पहले बल्लेबाजी की जाती। लेकिन भारतीय टीम ने एक के बाद एक कई गलतियाँ कर डालीं। ये सब इंग्लैंड की उस टीम के खिलाफ हुआ जिसमें न तो माइकल वॉन और ट्रेस्कोथिक जैसे बल्लेबाज थे और न साइमन जोन्स, स्टीव हर्मिसन और नंबर वन स्पिनर गाइल्स जैसे गेंदबाज। हैरत नहीं, इंग्लैंड की स्थिति वैसी ही थी जैसे राहुल द्रविड़, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, अनिल कुंबले, इरफान पठान और मौजूदा फॉर्म में चल रहे मुनाफ पटेल या हरभजन सिंह के बगैर भारतीय टीम विदेश में कोई टेस्ट जीत ले। भारतीयों को भविष्य की रणनीति पर काम करने के लिए दोषी नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन घरेलू टेस्ट सीरीज का इस्तेमाल विदेश में किस्मत आजमाने के लिए करना न तो अच्छी रणनीति है और न ही क्षम्य। भारतीय उपमहाद्वीप के दौरे से पहले जहाँ विदेशी टीमें बहुत सावधानी बरतती हैं और खासी योजना बनाती हैं, वहीं घर में भारत के टेस्ट रिकॉर्ड का बचाव करना मुश्किल होता जा रहा है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि टीम बचाव करने लायक है ही नहीं। घरेलू मैदानों पर भारत अपनी बल्लेबाजी और स्पिन गेंदबाजी की वजह से टेस्ट जीतता रहा है, जबकि विदेश में मिले सबक से उसने महसूस किया कि उसे तेज गेंदबाजी की ओर ध्यान देना चाहिए। आप चाहे जितने गेंदबाज रख लें, आपको पाँच बल्लेबाज और कुछ प्रार्थना की जरूरत होगी। अब तो चेपक या ईडन गार्डन या फिरोज शाह में हमें वो करना चाहिए जो हम कर सकते हैं। किसी भी देश की क्रिकेट टीम की ताकत इस बात से आंकी जाती है कि उसकी टेस्ट टीम कितनी मजबूत है।
इंग्लैंड के साथ होने वाले सात एक दिवसीय मैचों के नतीजे चाहे जो हों, लेकिन ये दिख रहा है कि भारत की टेस्ट टीम बिखर चुकी है। फील्डिंग के मामले में टीमों का प्रदर्शन अलग अलग सत्रों में खराब रहा है, लेकिन भारतीय टेस्ट टीम फील्डिंग के मामले में पूरी तरह बेदम दिख रही है। जब स्लिप पर फील्डिंग करने वाले दुनिया के चुनिंदा क्रिकेटरों में शुमार राहुल द्रविड़ सीरीज के हर मैच में कैच छोड़ रहे हों तो आप समझ सकते हैं कि कहीं कुछ चुक गया है। आप उस स्थिति का अंदाज़ा लगा सकते हैं जब युवराज सिंह मैदान में पस्त दिख रहे हों। विशेषज्ञ खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में बैठे हों और गलत आदमी को गलत जगह पर खड़ा किया जाए, यानी सब कुछ ठीक नहीं है। ये जग जाहिर है कि चैपल गैर पारंपरिक और नए तरीके से ट्रेनिंग दे रहे हैं। वे बल्लेबाजी में पैनापन लाने के लिए उत्तेजना जगाने जैसी ड्रिल करवाते हैं तो फील्डिंग में चुस्ती लाने के लिए मानसिक एकाग्रता पर ध्यान देते हैं। वे नए प्रयोग कर रहे हैं और उनका जोर मानसिक प्रशिक्षण पर भी है। उनका ये तरीका अनूठा है। ड्रिल में भी उत्साह नजर आ रहा है। दरअसल चैपल सिम्पसन के तरीके से आगे का प्रयोग कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कोच बॉब सिम्पसन ऑस्ट्रेलिया की स्लिप ब्रिगेड को घंटों बैट के किनारे से निकली गेंद को लपकने की प्रैक्टिस करवाते थे। भारत में अजहरुद्दीन ने हैदराबाद में पिच रोलर से निकली गेंदों के सैकड़ों कैच लपके, तब जाकर उनकी हथेलियाँ किसी भी कोण से आने वाली गेंद को लपकने की अभ्यस्त हो पाई थीं। विविधता भरी ट्रेनिंग के उलट उसकी पुनरावृत्ति जो चैपल का तरीका है, इस नज़रिए के दो छोरों को दिखाती है। पसंद नापसंद और विश्वास के मामले में चैपल बहुत दृढ़ हैं और जैसा कि सौरव गांगुली प्रकरण ने साबित कर दिया कि वे हमलावर होने से भी नहीं चूकते। अब यदि खासतौर से टेस्ट टीम की फील्डिंग का स्तर सुधारने की बात है तो इस बारे में चैपल को नहीं, द्रविड़ को सोचना होगा। आखिर ये उनकी टीम है और ख़राब फील्डिंग का असर उनके गेंदबाजों के प्रदर्शन पर पड़ता है। मुंबई में मिली हार भारत के लिए ये पिछले चार टेस्टों में दूसरी है, जिसमें सात बल्लेबाजों ने कुल 25 रन बनाए। साबित करती है कि जो मिथक फैलाया जा रहा था वो गलत था। कराची में मिली हार के बाद भारतीय खेमे में फुसफुसाहट हो रही थी कि कैसे एक पूर्व कप्तान के लिए कमरा बदलना खेल से ज़्यादा अहम हो गया था। हर बात के लिए गांगुली को दोष नहीं दिया जा सकता, इस हार के लिए तो कतई नहीं। पृष्ठ संख्या 101।
विशेष लेखन के इस अध्याय में हमने कुछ प्रचलित क्षेत्रों की बात की। हालाँकि विषय बहुत से हैं, उनके आयाम कई हैं और विशेषज्ञता हासिल करने के उनके पैमाने अलग-अलग हैं। मूल बात यह है कि जब भी हम किसी ख़ास विषय को उठाते हैं, उसके बारे में लिखते या बात करते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा पाठक, दर्शक या श्रोता कौन है, हमारी बात उसे समझ में आ रही है या नहीं, हम अपनी बातों की अभिव्यक्ति ठीक से कर पा रहे हैं या नहीं, हमारे तथ्य और तर्क में तालमेल है या नहीं। ये तमाम बातें ऐसी हैं जो किसी भी लेखन को विशिष्टता प्रदान करती हैं। सूचनाओं के स्रोत, मंत्रालय के सूत्र, प्रेस कॉन्फ्रेंस और विज्ञप्तियाँ, साक्षात्कार, सर्वे और जाँच समितियों की रिपोर्ट्स, उस क्षेत्र में सक्रिय संस्थाएँ और व्यक्ति, संबंधित विभागों और संगठनों से जुड़े व्यक्ति, इंटरनेट और दूसरे संचार माध्यम, स्थायी अध्ययन प्रक्रिया। पृष्ठ संख्या 102। पाठ से संवाद। एक, विज्ञान के क्षेत्र में काम कर रही भारत की पाँच संस्थाओं के नाम लिखें। दो, पर्यावरण पर छपने वाली किन्हीं तीन पत्रिकाओं के नाम लिखें। तीन, व्यावसायिक शिक्षा के दस विभिन्न पाठ्यक्रमों के नाम लिखें और इनका ब्यौरा एकत्र करें। चार, निम्न में से किसी एक विषय पर अपने शब्दों में आलेख लिखें। क, सानिया मिर्जा के खेल के तकनीकी पहलू। ख, शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाए जाने के परिणाम। ग, सर्राफे में आई तेजी। घ, फिल्मों में हिंसा। अंग, पल्स पोलियो अभियान सफलता या असफलता। च, कटते जंगल। छ, ग्रहों पर जीवन की खोज।